स्टूडेंट्स तो आज हम करेंगे class eleven chapter seven permutation and combination. इसमें सबसे पहले पढ़ेंगे परमुटेशन। इसमें क्या करना होता है कि डिटरमाइन करना होता है नंबर ऑफ पॉसिबल अरेंजमेंट को हमने, ठीक है। नेक्स्ट है कॉम्बिनेशन। कॉम्बिनेशन में selection of all sets of object. इसमें हमने जो भी ऑब्जेक्ट होगा उसके जो भी सेट्स बनेंगे उसके सिलेक्शन के बारे में पढ़ना है, ठीक है। दोनों में कन्फ्यूज़न नहीं होना है हमें। जब भी हम किसी चीज़ में सिलेक्शन के बारे में पढ़ेंगे तब हमें कॉम्बिनेशन वाला फार्मूला यूज़ करना है। इसको हम एग्जाम्पल की सहायता से समझते हैं। मान लो आपके पास टू पैंट्स हैं, दो दो शर्ट्स हैं, ठीक है। जो पैंट है वो रेड कलर की है और ब्लैक कलर की है, शर्ट्स जो है वो ग्रीन और ब्लू कलर की है। तो आपके पास पॉसिबल अरेंजमेंट इसके बन सकते हैं, सिलेक्शन करनी है। रेड के साथ ग्रीन का कॉम्बिनेशन, रेड के साथ ब्लू का कॉम्बिनेशन, ये दो बन सकते हैं, पॉसिबल अरेंजमेंट है। ब्लैक के साथ ग्रीन की सिलेक्शन और ब्लू के साथ, ब्लैक के साथ ब्लू की सिलेक्शन, ये हमारे पास पॉसिबल चार अरेंजमेंट बन सकते हैं। तो ये हमें कॉम्बिनेशन में पढ़ते हैं इसको, ठीक है। <clears throat> नेक्स्ट है प्रिंसिपल ऑफ काउंटिंग। इसमें कि if any event occur in M different ways, अगर कोई इवेंट है एम डिफरेंट वेज में हो रही है and other event in N different ways, और जो दूसरी कोई अलग इवेंट है जो वो एन डिफरेंट वेज में हो रही है, तो टोटल नंबर ऑफ इवेंट्स अगर हमें फाइंड करनी हो इस केस में, तो हम क्या करेंगे, जो एम वेज थी मल्टीप्लाई एन वेज थी दोनों को मल्टीप्लाई कर लेंगे, ठीक है। नेक्स्ट है फैक्टोरियल नोटेशन के बारे में। तो फैक्टोरियल, फैक्टोरियल को रिप्रेजेंट करते हैं इससे, या फिर ऐसे करके साइन लगा के भी हम इसको रिप्रेजेंट कर सकते हैं, ठीक है। और यहाँ पे एन फैक्टोरियल अगर हमें कोई वैल्यू दी हो तो उसके लिए जनरल फॉर्मूला है, एन फैक्टोरियल जो होता है वो किसके बराबर रहता है, N multiply N minus one multiply N minus two multiply so on करके लास्ट में हमें थ्री टू वन, मतलब जैसे अगर मान लिया पाँच है तो पाँच में से एक कम, एक एक कर, कम करते करते लास्ट में जब तक वन नहीं आ जाता तब तक हम इसको रिड्यूस करते हैं, ठीक है। और इसको इस वे में भी हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं। यहाँ पे हम एग्जाम्पल की सहायता से समझते हैं, तो कंसीडर करते हैं हमें पाँच का फाइव का फैक्टोरियल फाइंड करना है, ठीक है। तो फाइव फैक्टोरियल का मीन्स क्या है, फाइव फाइव एन की वैल्यू आ गई फाइव, एन माइनस वन मतलब फोर, एन माइनस टू मतलब थ्री, एन माइनस थ्री मतलब टू, एन माइनस फोर मतलब वन, ठीक है। तो हम सभी को इनको मल्टीप्लाई करेंगे, वन ट्वेंटी आंसर आ जाएगा इसका, ठीक है। अदर एग्जाम्पल लेते हैं, find x if x equal to eight factorial upon five factorial. तो एट फैक्टोरियल को हम लिख सकते हैं eight multiply seven multiply six multiply five factorial. इसलिए करा क्योंकि नीचे फाइव फैक्टोरियल था, फाइव फैक्टोरियल से फाइव फैक्टोरियल कट हो जाएगा, ठीक है। तो जब हम इन तीनों को मल्टीप्लाई करेंगे हमारे पास थ्री थर्टी सिक्स आंसर आ जाएगा, ठीक है। इसमें दो जो फॉर्मूले बचे हैं, एक पर, परमुटेशन फॉर्मूला होता है जिसको हम एन पी आर से रिप्रेजेंट कर लेते हैं, और जो कि किसके इक्वल होता है, N factorial divided by N minus R factorial, ठीक है। और इसमें कंडीशंस होती है कि एन जो होता है वो ऑलवेज ग्रेटर देन और इक्वल टू ज़ीरो होना चाहिए, और एन की वैल्यू लेस देन एन के होनी चाहिए, ठीक है।
नेक्स्ट है फॉर कॉम्बिनेशन, कॉम्बिनेशन के लिए फॉर्मूला लगेगा एन सी आर, यहाँ पे सी जो है वो कॉम्बिनेशन को रिप्रेजेंट कर रहा है, ठीक है। तो इसमें N factorial divided by N minus R factorial और मल्टीप्लाई में आर फैक्टोरियल, ये इसके लिए फॉर्मूले यूज़ होने वाले इस चैप्टर में, ठीक है। तो नेक्स्ट वीडियो में हम इसके क्वेश्चन करेंगे। Thank you for watching.